हमें इस ग्रह के इस हिस्से में क्यों रखा गया है? यानि इन लोगों के बीच इस परिवार में मैं इस ग्रह में हमारे अस्तित्व के संदर्ब में पूछ रहा हूँ और मेरा दूसरा सवाल भगवान के बारे में हमारे विश्वास से जुड़ा हुआ है हमारे जन्म से पहले और हमारी मौत के बाद हमारी जीवन को कौन कंट्रोल करता है आप बहुत से चीजों में विश्वास करते हैं आप मानते हैं कि जन्म से पहले आप कहीं थे मरने के बाद आप कहीं और जाने वाले हैं ये सब बहुत सारी धाड़नाएं है जब आपके पास इतनी सारी धार्णाएं हों, तो सत जानने का कोई रास्ता नहीं है, है न? अगर आप सत जानना चाहते हैं, तो पहली चीज ये है कि आप कोई भी धार्णा ना बनाएं, है कि नहीं? अगर आपकी रूची सच में हैं, अगर आप सत्य की खोज में हैं, इसका मतलब आपने कोई धार्णाय नहीं बनाई हैं, है न? अगर आप पहले से धार्णाएं बना चुके हैं, आप सिर्फ अपनी धार्णा को confirm करने की कोशिश कर रहे हैं, ये सत्य की खोज नहीं है एक सचा जिग्यासू, कोई धार्णाएं नहीं बनाता, वो सिर्फ खोजता रहता है हम खोज करें या आपके धार्णाओं को confirm करें मुझे confirmation चाहिए आपको confirmation चाहिए आप सही है क्या ये आपको सच के करीब लाता है अगर मैं आपसे कहूँ कि आपके धार्णाएं सही है क्या ये आपको सचाई के करीब लाता है लाता है आपको बस अच्छा लगेगा चलो, मैं सही था लेकिन इससे कोई भी हल नहीं निकलता, है न? जीवन हल नहीं होता, होता है क्या? नहीं इसलिए अपनी आस्थाओं के पुष्टी का कोई मतलब नहीं इंसानों के साथ ये एक बहुत बड़ी समस्या है वो चाहते हैं कि वो हमेशा सही हूँ ये सबसे बड़ी समस्या है दरसल ये दुनिया के सभी जगड़ों का आधार है मैं सही हूँ, तुम गलत हो, यही समस्या है है कि नहीं? मेरी धाड़ना सही है, तुमारी धाड़ना गलत है क्या ये दुनिया की सभी समस्चाओं की जड़ नहीं है चाहे ये परिवार में हो, समुदाय में, दुनिया में या कहीं भी हां? क्या हम इस समस्चा को थोड़ा दूर करें? तो पहली चीज जो आपको करनी चाहिए आखिर, ये आपकी धाड़नाए है और आपकी ये धाड़नाए ओरिजनल नहीं है कहीं और से ली हुई है, है न? आपके पुजारी या मुला या पिता या मा किसी ने आपके अंदर इन्हें डाल दिया? है कि नहीं? ये किसी और से ली गई है डिपेंड करता है कि उन्होंने आपके उपर कितनी मेहनत की है उन्होंने काफी मेहनत की है क्योंकि उनका व्यापार दाव पर लगाए तो हो सकता है कि आपकी धार्णाव का सच्चाई से कोई लेना देना नहों अब आप शरीर के माध्यम से किसी ऐसी चीज को समझने की कोशिश कर रहे हैं जो शरीर से परे है ये नहीं होने वाला आप इंद्रियों के माध्यम से किसी ऐसी चीज का अनुभव करने की कोशिश कर रहे हैं जो भौतिकता से परे है ऐसा हो ही नहीं सकता आप समुद्र की गहराई नापना चाहते हैं और आप एक फुट की स्केल लेकर वहाँ गए आप गलत नतीजे पर ही पहुँचेंगे, है ना? अगर आपको समुद्र की गहराई नापनी है तो आपका पहला काम है सही इंस्ट्रूमेंट लेकर आना हाँ? हाया ना, यह आपका पहला काम है मैं बस यही कह रहा हूँ आप भौतिकता से परे कुछ जानना चाहते हैं पहली चीज आपको यह करनी होगी कि एक ऐसा बोध विक्सित करें जो पांच इंद्रियों से परे हो जो उसका अनुभव भी कर सके जो भौतिक नहीं है केवल तब ही आप जान पाएंगे वरना आप केवल विश्वास या अविश्वास कर पाएंगे है ना? अगर मैं आपसे कहता हूँ कि भगवान मेरी जेब में है इतने लोग मेरा विश्वास कर लेंगे ये बखवास है हमें इस पर विश्वास नहीं लेकिन मैं आपको एक लंबी चौड़ी कहानी भी सुना सकता हूँ जिस पर हम काम कर सकते हैं और आपको विश्वास दिला सकते हैं है ना? अभी भगवान मेरी जेब में है इतने लोगों को मुझ पर विश्वास है इतने लोगों को नहीं है क्या ये लोग पहले की तुलना में भगवान के और पास आ गए? आ गए क्या? या फिर ये लोग दूर चले गए? नहीं, कुछ भी नहीं बदलता है ना, तो हम अपना समय अपनी धार्णाओं को सत साबित करने में क्यों बर्बात कर रहे हैं, आपको अपने बोध को बढ़ाना चाहिए, क्योंकि केवल बोध होने पर ही आप जान पाएंगे, जानने का कोई दूसरा रास्ता नहीं है, है ना, आप किसी भी चीज को तभी जा अनुभव करेंगे, तब तक आप उसे नहीं जानते, क्या ये सच है? जिन लोगों की मुझसे बातचीत बंद है, क्या ये सच है? अगर आप अनुभव करते हैं, आप जानते हैं, अगर आप अनुभव नहीं करते हैं, आप नहीं जानते, आप सुईकार करने के लिए तयार अगर आप केवल समाज में पास होना चाहते हैं, तो विश्वास एक अच्छा तरीका है, लेकिन अगर आप सच में जानना चाहते हैं, तो विश्वास अच्छा रास्ता नहीं है, आस्ता आपको आत्म विश्वास देती है, और मूर्खों के पास आत्म विश्वास होना खतरन आप देखते हैं, बुध्यमान व्यक्ति हिचके चाता है, मूर्खों में आत्मविश्वास होता है, क्या आपने देखा है, बहुत आत्मविश्वास, क्योंकि जब आप किसी चीज में विश्वास करते हैं, तो आपको बहुत confidence मिलता है, आपको किसी भी चीज के बारे में कोई डाउट नहीं होता क्योंकि आप किसी भी चीज में अपना दिमाग नहीं लगाते आपको पक्का पता होता है आप जॉर्ज बुश को देखे, कितने कॉन्फिडेंट है वो बहुत कॉन्फिडेंट है, है न? क्या वो गॉन्फिडेंट नहीं लगते? उन्होंने भारत आकर कहा, मैं विश्वास करता हूँ मैं सच में विश्वास करता हूँ मैंने सोचा, कहने की जरूरत नहीं है क्या हमें दिखता नहीं? आप में बहुत विश्वास होना चाहिए नहीं तो आप परिस्थितियों में आँख बंद करके नहीं घुसेंगे अगर आप समझदार हैं, तो आप अपने चारो ओर देखेंगे, है न? आप देखेंगे कि वहाँ क्या है, क्या नहीं लेकिन आप विश्वास करते हैं सिर्फ भगवान में ही नहीं, कई चीजों में अपने जीवन को शुरू करने का सबसे समझदारी भरा तरीका है मैं जो जानता हूँ, वो जानता हूँ, जो नहीं जानता, वो नहीं जानता एक बार जब आप इमानदारी से इसे स्विकार कर लेते हैं आप देखेंगे कि आपका ग्यान हर दिन बढ़ता जाएगा वरना जब आप विश्वास करते हैं, आप वहीं ठहर जाते हैं विश्वास वास्ताव में मृत्यू है माक्स ने कहा है, धर्म अफीम है क्योंकि ये लोगों को सुला देता है, उन्होंने सही कहा है ये लोगों को सुला देता है, है ना? इसमें सुलाया है ना? नींद अरामदायक है इसमें बुरा क्या है? नींदी क्यों? आप मर क्यों नहीं जाते? ये और भी ज़्यादा हरामदायक है क्योंकि वैसे में विश्वास करते हैं आखिरकार भगवान आपका इंतजार कर रहे हैं, आप जाते क्यों नहीं? आखिरकां से सिन दिते की ओवानन की जातो, नहीं है झाया को दो दो खो सकते।